App के आइकन को क्लिक करें। अब ऐप लोड हो रही है, नीचे प्रोग्रेस बार में आपको दिखाई देगा। अब ऐप पूरी तरह लोड हो गई है और आप लॉगिन हो चुके हैं। इस स्क्रीन पे नीचे नेक्स्ट का बटन दबा के आगे बढ़ें। ये अब आपको बता रहे हैं कि कैसे फ्री की कॉमिक्स आपको डाउनलोड करनी है, तो ये स्टेप सब पढ़ लें। अब मेरी स्क्रीन पे फ्री की ये चार कॉमिक्स दिख रही हैं, आपकी स्क्रीन पे हो सकता है ज़्यादा दिखें। अब मान लीजिए बॉर्डर कॉमिक्स जो दिख रही है ऊपर, इसको हमें डाउनलोड करना है, तो फ्री की कॉमिक्स डाउनलोड करने के लिए भी आपको पहले एक ऑर्डर बनाना पड़ता है। ऑर्डर हम कैसे बनाएंगे ये मैं आपको बता रहा हूँ। पहले आप ये प्लस कार्ट का बटन है, इसको दबाएं इस तरह से। प्लस कार्ट करने के बाद वो कार्ट में चला गया है और अब उसकी जगह व्यू कार्ट आपको दिखाई दे रहा है। आप इसी तरह अगर एक से ज़्यादा कॉमिक्स ख़रीदना चाहते हैं तो दूसरी कॉमिक्स को भी कार्ट में डाल लें, जैसे कि राजकेश राजकोष के लुटेरे को अब हम कार्ट में डालते हैं, ये बटन दबाकर, और अब ये कार्ट में चला गया है। अब हमारी कार्ट में जो आइटम है उनको देखने के लिए नीचे शो कार्ट का ये बटन है, इसको अब हम दबाते हैं। ये बटन दबाने के बाद अब हम कार्ट में पहुंच गए हैं। कार्ट में हमें दिख रहा है दो आइटम हैं, बॉर्डर और राजकोष के लुटेरे। दोनों आइटम के प्राइस आप देखेंगे कि ज़ीरो हैं, क्योंकि ये दोनों फ्री की कॉमिक्स थी। इनके एमआरपी आठ रुपये थे, यानी कि जिस प्राइस पे आप इधर ख़रीदते अगर ये फ्री नहीं होती तो। नीचे टोटल में दिख रहा है सोलह रुपये एमआरपी और सबसे आखिरी में ज़ीरो रुपी जो कि आपसे चार्ज किए जाएंगे, यानी से आपसे कुछ भी नहीं चार्ज किया जाएगा जब आप ये ऑर्डर को प्लेस करेंगे। तो अब ऑर्डर को पूरा करने के लिए चेकआउट का बटन दबाएं नीचे सबसे कोने में इस तरह से। अब आप चेकआउट की स्क्रीन पे हैं। यहाँ पे आप अगर आपके पास कोई कूपन कोड है तो वो डाल सकते हैं, और अगर नहीं है तो इसको खाली छोड़ सकते हैं। क्योंकि हम Free Comics ख़रीद रहे हैं तो कोई कूपन कोड का इसमें मतलब नहीं है। अब हमें इस खाली इस Free Comics का जो हमने ऑर्डर बनाया है इसको हमें पे करना है। आप यहाँ देखें कि कार्ट का टोटल दिखाई दे रहा है ज़ीरो रुपये और नेट अमाउंट ज़ीरो, जो कि आपको देना होगा, यानी कि आपको कुछ भी नहीं देना है इस ऑर्डर को पूरा करने के लिए। अब ऑर्डर पूरा करने के लिए आप अपने आरसी वॉलेट से इसको पूरा कर सकते हैं। यहाँ मेरे वॉलेट के अंदर छत्तीस रुपये दिख रहे हैं, आपके में हो सकता है ज़ीरो दिख रहा हो, तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आप क्योंकि आपको कोई पैसा देना नहीं है तो पे फ्रॉम आरसी वॉलेट का बटन दबा के आप अपना ऑर्डर पूरा कर सकते हैं। तो इस तरह से इस बटन को दबाएंगे और फिर ये कुछ थोड़ी सी एक्टिविटी होगी और थोड़ी सी देर में ऐसे thank you for your order, आपका ऑर्डर पूरा हो गया। अब नीचे डाउनलोडिंग कॉमिक्स भी शुरू हो गया अपने आप ही। यहाँ से बाहर निकलने के लिए नीचे जो क्लोज़ का बटन है इसे दबाना है इस तरह से। अब आप लाइब्रेरी में आ गए। लाइब्रेरी क्या है? जो भी किताबें आपने ख़रीद रखी हैं, चाहे फ्री की हैं या पैसे दे के ख़रीदी हैं, वो आपको अपनी लाइब्रेरी में दिखेंगी। यहाँ लाइब्रेरी में पहले मैं पहले से ही कुछ कॉमिक्स ख़रीद चुका हूँ और अभी जो हमने कॉमिक्स ख़रीदी थी वो स्क्रीन में नीचे अगर हम जाते हैं इस तरह से तो यहाँ हमें दिखाई देती हैं। आप देखेंगे बॉर्डर जो है उसके आगे लिखा है D L Q. D L Q का मतलब है डाउनलोड क्यू, यानी कि ये कॉमिक्स अभी क्यू में लगी हुई है डाउनलोड के लिए। अगर हम इसकी क्यू को देखना चाहते हैं तो हम इस बटन को दबाएंगे इस तरह से। अब यहाँ आप देखेंगे कि क्यू में दो कॉमिक्स हैं। एक है राजकोष के लुटेरे जो कि अभी डाउनलोड हो रही हैं और आप देखिए कि इसमें अब वो देखिए वो पूरी भी हो चुकी है। अब दूसरी कॉमिक्स डाउनलोड में शुरू हो गई। अब बॉर्डर कॉमिक्स डाउनलोड में लगी हुई है और ये 11 एमबी की कॉमिक्स है और इसमें 28 पेज हैं। और अगर आप इसको अब यहाँ जाके ऐसे क्लिक करेंगे तो ये आप कॉमिक के अंदर आ गए हैं। यहाँ पे आपको दिख रहा है कि 10 पेज डाउनलोड हो चुके हैं टोटल 28 में से, और क्योंकि 10 पेज हो चुके हैं आप उन्हें पढ़ भी सकते हैं। अब देखिए 15 पेज हो गए हैं, तो ये धीरे धीरे जैसे जैसे आपके पेज डाउनलोड होंगे ये बढ़ता जाएगा और फिर कुछ देर बाद ही 28 पेज हो जाएंगे। अब ये जो पेज डाउनलोड हो गए इन्हें पढ़ने का तरीका ये है कि ये जो रीड का बटन बना हुआ है इसे हमें दबाना है इस तरीके से। फिर ये कॉमिक्स यहाँ पे आप पढ़ना शुरू कर सकते हैं। कॉमिक्स पढ़ना बहुत आसान है। आपको केवल ये सबसे नीचे स्क्रीन पे जो राइट साइड में एक एरो बना है उसको दबाएं आप इस तरीके से, और ये आप दूसरे फ्रेम पे चले गए। फिर अगला फ्रेम पढ़ने के लिए आप फिर से उस बटन को दबाएं इस तरह, और ये अगले फ्रेम पे चले गए। फिर दोबारा अगले फ्रेम पे जाने के लिए आप इस बटन को फिर दबाएं और ये आप दूसरे फ्रेम पे चले गए। अगर आपको पीछे जाना है तो आप उल्टे हाथ बने बटन को दबा सकते हैं इस तरीके से, और आप पीछे भी जा सकते हैं। तो आपको आगे जाना है या पीछे जाना है, इन दोनों बटन की सहायता से आप जा सकते हैं और कॉमिक्स को पढ़ सकते हैं। तो अब हम जल्दी जल्दी कुछ कॉमिक्स को पढ़ते हैं। हम यहाँ गए, फिर अगले फ्रेम पे गए, फिर अगले फ्रेम पे गए, ये पूरा पेज दिखना शुरू हो गया।
फिर उस पेज के ऊपर वाले कैप्शन पे हम चले गए, फिर ये अगला पैनल दिखा, फिर उसके अंदर हम और जूम करके हमने देखी, फिर हमने ये कहानी कुछ पढ़ने की कोशिश करी। तो इस तरह से आप पूरी कॉमिक को पढ़ते रह सकते हैं। अब एक चीज़ और है कि आप चाहें तो ये दो बटन ना दबा के कहीं भी स्क्रीन के उल्टे हाथ में या सीधे हाथ में सिंगल टैप कर सकते हैं इस तरह से। अगर मुझे अब अगले फ्रेम पे जाना है तो मैं यहाँ पे एक सिंगल टैप करूँगा और ये मेरे को अगला फ्रेम दिख गया। अब इस अगले फ्रेम और ये अगला फ्रेम दिख गया। फिर ये मैंने यहाँ टैप किया तो ये अगला फ्रेम दिख गया। फिर यहाँ पे मैंने टैप किया और ये मैं और आगे। तो इस तरह से आप टैप करके भी कॉमिक्स को पढ़ सकते हैं, या आप चाहें तो नीचे दिए गए बटन से पढ़ सकते हैं। कॉमिक पढ़ लेने के बाद एस्केप कर सकते हैं, तो ये आप वापस यहाँ आ गए। अब दोबारा से कॉमिक अगर पढ़नी है तो फिर से रीड का बटन दबाएं और आप वहीं जहाँ लास्ट आपने कॉमिक पढ़ी थी वहीं पहुँच जाएंगे।